छः हज़ार रुपये लेके हमने ट्रेडिंग स्टार्ट किया। हमारे इस ट्रेडिंग जर्नी पे कौन से दिन मेरे को प्रॉफिट होता है, कौन से दिन मेरे को लॉस होता है, मेरे ट्रेडों के पीछे क्या लॉजिक रहता है, हर एक चीज़ के बारे में जो है आप लोगों को बताते हैं। एंड इस छः हज़ार को मैं जो है छः लाख तक लेके जाने वाला हूँ। एंड ये हमारा इस ट्रेडिंग जर्नी का एपिसोड नंबर है थर्टी। सो आज के दिन हम लोगों ने कैसे क्या प्रॉफिट किया, लॉस किया, हर एक चीज़ के बारे में आप लोगों को बताते हैं। बट उससे पहले आप सभी भाइयों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ यार अपने ओर से एक छोटा सा लाइक कर दीजिएगा। एंड कोई भी भाई चैनल पर नए हो, आपको मेरा ट्रेडिंग जर्नी ट्रेडिंग सीरीज पसंद आ रहा है, then आप लोग चाहो तो सब्सक्राइब भी कर सकते हो। तो आज है दोस्तों ट्वेंटी नवंबर, लास्ट डे, मतलब लास्ट फ्राइडे मीन्स सेवनटीन नवंबर को हम लोगों ने ट्रेड किया था। बस उस दिन का वीडियो मैंने जो है अपलोड नहीं कर पाया था क्योंकि उसके बाद मेरा शेड्यूल थोड़ा सा बिजी चला था, तो इस कारण से मैंने अब अपलोड नहीं किया। बट उस दिन का मैं आप लोगों को एक शॉर्ट अगर बता दूं शॉर्ट में, तो उस दिन मेरा 150 का लॉस हुआ था। आप सभी को पता है मेरा डेली प्रॉफिट करने का लिमिट है 300 एंड डेली लॉस करने का लिमिट है 150। मीन्स 150 लॉस हो जाए तो उसके ऊपर मैं ट्रेड नहीं करूंगा एंड 300 प्रॉफिट हो जाए तो उसके ऊपर मैं ट्रेड नहीं करता हूँ। ये चीज़ आप सभी को पता होगा। एंड लास्ट डे वही 150 रुपीज़ लॉस के बाद मेरा कैपिटल जो है वो बना है छः हज़ार अस्सी रुपये। इसी छः हज़ार अस्सी रुपये को लेकर आज हम लोग जो है ट्रेड करने वाले हैं एंड देखने वाले हैं कहाँ क्या प्रॉफिट होता है या कहाँ क्या लॉस होता है। ओके, तो शुरू करते हैं। बट उससे पहले आ, मैं मार्केट में आज बिल्कुल सही टाइम पे आ गया था। सही टाइम पे मार्केट में आ जाने के बाद यहाँ से मार्केट स्टार्ट हुआ। मार्केट में हेवी सेलिंग दिखाया। मैं समझ गया था कि मार्केट में अच्छे खासे सेलर्स जो है, है आज के मार्केट में अच्छे खासे सेलर्स है और मार्केट आज साइडवेज ओपन हुआ, ना गैप डाउन ओपन हुआ ना गैप अप ओपन हुआ। तो मार्केट में सेलर्स था। सेलर्स को ध्यान में रखते हुए मैं वेट कर रहा था कि कहाँ पे ट्रेड लिया जा सकता है। तभी मार्केट में देखा कि नए बायर्स भी आने लगे। फिर जितने भी ये नए बायर्स आए सारों को ट्रैप करके यहाँ पे सबका एसएल हिट करवाया। अगले ही पल आप लोग देख सकते हो कितना बड़ा रेड कैंडल बना, तीन चार अच्छा खासा रेड कैंडल बना। तो मार्केट आज जो है बेरिश था। तो इसी बेरिश मार्केट में मेरा पे, मेरा यहाँ पे नीचे सेटअप बना। मैं देखा कि यहाँ पे एक सेटअप बन रहा है, मार्केट बार बार एक लाइन पे सपोर्ट ले रहा था। तो इसी कारण से इस जगह से मैं अपसाइड का प्लान तो कर रहा था, लेकिन इस वजह से मैं ट्रेड नहीं ले पा रहा था क्योंकि मार्केट ऑलरेडी इतना सा गिर चुका था। अब ये ऊपर तो नहीं जा सकता है, मार्केट यहाँ से धीरे धीरे करके हो सकता है कि नीचे आए, तो इसी वजह से मैं जो है ट्रेड नहीं ले पा रहा। इधर मैंने वेट किया एंड वेट करने के बाद मैंने देखा है कि मार्केट गया ऊपर वाले एक जगह पे जहाँ से बार बार रेजिस्टेंस ले रहा है। इस लाइन से आप लोग देखोगे कि हर एक कैंडल ऑलमोस्ट यहाँ पे रेजिस्टेंस ले रहा था। तो मैंने इस जगह पे वेट किया, मार्केट ने एक और बार रेजिस्टेंस लिया सेम लाइन से एंड इसके बाद थर्ड टाइम जैसे मार्केट रेजिस्टेंस लिया इस जगह पे हमने अपना एंट्री बनाया। बट यहाँ पे मैंने पता है गलती क्या कर दिया, मेरा डेली लॉस लेने का टारगेट आप लोगों को जैसा बताया कि वन फिफ्टी रुपीज़ है। तो मैं क्या करता हूँ कि मेरा फर्स्ट ट्रेड जो रहता है वो रहता है एक रु-, एक रुपये का एसएल रखता हूँ, मतलब उसमें एक पॉइंट का एसएल रखता हूँ और सेकंड ट्रेड पे मैं दो पॉइंट का एसएल रखता हूँ। तो फर्स्ट ट्रेड में मेरा क्या हुआ कि मैंने एक पॉइंट का एसएल रखा और यहाँ पे मुझे एग्जैक्ट याद है मैंने 43 पे एंट्री किया, जिस स्ट्राइक पर प्राइस पे मैंने चूज़ किया था उसका प्रीमियम चल रहा था 43 पे। एंट्री करने के बाद मार्केट जो है वो गिरा 42 तक, मैंने 42 पैसे लगा दिया था, तुरंत मेरा एसएल हिट हुआ एंड एसएल हिट होने के बाद ही मार्केट जो है अपसाइड में निकल गया, मतलब पी लिया था तो पी के चार्ट के अनुसार अपसाइड में निकला एंड अच्छा खासा मुझे यहाँ पे प्रॉफिट मिल सकता था जो कि नहीं मिल पाया, क्योंकि मेरे ही गलती की वजह से मैंने यहाँ पे एक छोटा सा गलती किया, वो है कि एक पॉइंट के एसएल रखना, एक पॉइंट के एसएल रखना बहुत ज़्यादा बड़ा गलती था मेरा। तो इसी कारण से आज के मार्केट में मुझे बस फिफ्टी रुपीज़ का लॉस हुआ, मैंने और कोई भी सेकंड ट्रेड नहीं लिया। इसके बाद तो थ्री पी एम आ गया एंड थ्री पी एम भी फुल्ली साइडवेज था। थ्री पी एम के कैंडल्स भी आप लोग देख सकते हो क्या बकवास कैंडल्स बने हैं, तो थ्री पी एम पे ट्रेड करने का कोई मतलब ही नहीं था। तो आज का मेरा डेली मतलब आज का टोटल लॉस है वो आप लोगों को मैं स्क्रीन पर दिखा देता हूँ। एंड आप सभी को एक चीज़ और बता दूँ कि आज मैंने लॉस किया फिफ्टी रुपीज़, बट अगर यही ट्रेड मैं ट्रेड करता हूँ एम स्टॉक से, ओके, और यही ट्रेड अगर मैं जीरोधा या धन के थ्रू ट्रेड करता तो मेरा आज का लॉस होता हंड्रेड रुपीज़। कैसे? क्योंकि एक ट्रेड लिया पचास रुपये उसमें लॉस है, लेकिन ब्रोकरेज तो पचास रुपये लग जाता ना, तो टोटल लॉस सौ रुपये हो जाता। तो अगर आप लोग भी, आप में से कोई भाई अगर ब्रोकरेज से परेशान हो, जीरो ब्रोकरेज पे ट्रेडिंग करना चाहते हो, then definitely M stock पे अकाउंट बना सकते हो। बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है, कोई भी प्रॉब्लम मुझे अभी तक नहीं आया एम स्टॉक में। मैं पिछले तीन चार महीने से एम स्टॉक यूज़ कर रहा हूँ। ओके, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप लोग चाहो तो जाके अकाउंट बना सकते हो। और हाँ, फ्री में मतलब F N O future and option में ब्रोकरेज फ्री करवाने के लिए आप लोगों को ट्रिपल नाइन वाला प्लान लेना पड़ेगा और ये लाइफ टाइम है, मतलब एक ही बार आप लोगों को पैसा देना है, फिर लाइफ टाइम आप जो है इसको उपभोग कर सकते हो। ओके, तो आप में से कोई भाई अगर ब्रोकरेज से परेशान हो तो डेफिनेटली जाओ, अकाउंट बनाओ और एंजॉय करो। डिस्क्रिप्शन में लिंक है। और गाइस अब मैं आगे मिलता हूँ एक फ्रेश न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए स्टार्ट एंड।